दोस्तों अभी आप देख सकते हो कि ये जो फ़ैन था खुल नहीं रहा था और इसके साथ मैंने किया ज़बरदस्ती, तो ये बेयरिंग वाला जो पार्ट है यहाँ से आप देख सकते हैं बॉडी के साथ ही निकल चुका है। तो अगर आपके साथ भी कुछ इस प्रकार की घटना हो गया है तो इसको किस प्रकार से ठीक करना है आज के वीडियो में हम यही देखेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे सावधान कर देता हूँ, अगर आप भी ceiling fan को खोलते हैं और वो फ़ैन खुल नहीं रहा है तो उसको उसके साथ उसके बॉडी के साथ आपको बिल्कुल भी ज़बरदस्ती नहीं करना है। अगर वो ceiling fan नहीं खुल रहा है तो आपको इस प्रकार के सिरिंज लेनी है और इस सिरिंज में आपको किरासन तेल यानी मिट्टी का तेल डाल लेनी है और यहाँ पे बेयरिंग वाले जगह पे इंजेक्ट कर देनी है, किरासन तेल को यहाँ पे डाल देनी है और उसके बाद से इसे खोलिएगा तो ये बहुत ही आसानी से खुल जाएगा। होता क्या है कि कुछ बहुत दिन तक ऐसे ही फ़ैन रह जाने के कारण इसमें जंग लग जाते हैं और जंग लगने से बेयरिंग उसमें काफ़ी हार्ड तरीके से सेट कर जाता है, जिसके कारण ये फ़ैन नहीं ओपन होता है और इससे हम ज़बरदस्ती करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आप देख ही सकते हैं, कुछ इस प्रकार से इसका हाल होता है। इसीलिए यहाँ पे सिरिंज से आपको मिट्टी का तेल डाल देनी है, उसके बाद ही इस फ़ैन को खोलने की कोशिश करनी है। ज़बरदस्ती करिएगा तो बॉडी टूट जाएगा। अब चलिए इसे किस प्रकार से ठीक करना है, ये तो टूटने वाला था टूट गया, अब इसे सही किस प्रकार से करना है चलिए इस वीडियो हम देखते हैं। अब सबसे पहले इस छोटे से जो टुकड़ा वाला ये एरिया है इसमें से हम पहले बेयरिंग को निकालेंगे। अब आप मुझसे बोलोगे कि इसमें से बेयरिंग निकालेंगे कैसे, तो चलिए पहले उसे भी हम दिखा देते हैं, लेकिन वहाँ पे हमने दूसरे बॉडी से बेयरिंग को निकाल के दिखाएंगे, क्योंकि इसका बेयरिंग निकाला जब मैं तो वीडियो बनाना भूल गया। तो प्रोसेस सेम वही है, तरीका वही है।
तो दोस्तों फ़ैन के बेयरिंग को खोलने के लिए कुछ इस प्रकार के औजार आता है और इसका नाम है बेयरिंग पुलर। तो ये स्पेशली फ़ैन में जो लगा बेयरिंग यानी बासठ जीरो एक और बासठ जीरो दो को दो के साइज़ के बेयरिंग को खोलने के लिए यूज़ में किया जाता है। इससे काफ़ी आसानी से फ़ैन के बॉडी से बेयरिंग को आप निकाल पाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि किस प्रकार से इसे निकालना है। तो सबसे पहले इस गोल कटोरी टाइप का जो है इसको बेयरिंग के ऊपर रख देंगे। उसके बाद से इस नट को इसके अंदर डालेंगे बेयरिंग के अंदर और ये बोल्ट को टाइट करेंगे, ठीक है। इसको जो टाइट करके वो जो अभी हम कटोरी टाइप के रखे हैं गोल वाला उसमें सटा देंगे। उसके बाद से ये जो पत्ती है, जिस पत्ती में छेद है, इस पत्ती को इस नट के ऊपर यहाँ पे देखिए बीच सेंटर में कुछ इस प्रकार से इसे डाल देनी है इसके गैप में, और प्लास से या कुछ भी वज़न वाले चीज़ से इसे ठोक करके नीचे कर देनी है। और उसके बाद से यहाँ पे एक लोहे का जो रड है, लोहे का रड को इसमें डाल, अब यहाँ पे इसे हमने डाल दिया और डालने के बाद से इसे इस प्रकार से ऐसे पकड़नी है ऊपर वाले को और नीचे वाले बोल्ट को कुछ इस प्रकार से इशारे से करके इसे नचानी है, ऐसे घुमाना ही है। यहाँ पे आप देखिए ऐसे घुमाइएगा तो ये बहुत ही आसानी से ये बेयरिंग इस फ़ैन के बॉडी से निकल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुआ, काफ़ी आसानी से इस बेयरिंग पुलर से ये निकल चुका है। तो इसके लिए अब निकालने के लिए ये रॉड को बाहर निकाल लेंगे और इस पत्ती को बाहर निकाल लेंगे और ये ईज़िली इसे ढीला करेंगे और इस बेयरिंग को यहाँ से हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी आसानी से निकल चुका है। तो सेम इसी तरीके से हम उसमें भी निकाल लेंगे। अब सेम वैसे ही इस छोटे वाला टूटा हुआ भाग है, इसमें से मैंने बेयरिंग को निकाल लिया है और इसे अच्छी तरीके से साफ़ कर दिया है। अब सबसे पहले इसको इसमें बैठाने से पहले, इसमें इसे सेट करने से पहले इस वाले जो छोटा वाला है टुकड़ा, इसमें हम बेयरिंग को पहले डालेंगे, उसके बाद से इसमें बैठाएंगे, वरना फिर से इसमें बैठा देंगे और फिर बाद में बेयरिंग डालेंगे तो वैसे करने से ये हो सकता है ये टुकड़ा फिर से निकल जाए और फिर से वहीं दोबारा से मेहनत करना पड़ जाए। तो इसलिए सबसे पहले है आप Tute Hue भाग से इस नए बेयरिंग को यहाँ पे पहले हम डाल देते हैं। अब यहाँ पे ये बेयरिंग है न्यू वाला बेयरिंग, ठीक है, इस बेयरिंग को हम इसमें डालेंगे, इस तरीके से इस पर डाल देनी है। उसके बाद हथौड़े की सहायता से इस बेयरिंग के किनारे किनारे हथौड़े की चोट मारते रहनी है और ये बेयरिंग इसमें पूरी तरीके से अंदर हो जाएगा और जब बैठ जाएगा तब इसे हम बॉडी में फिर से सेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम हथौड़े से किनारे किनारे इस बेयरिंग के मार रहे हैं, चोट कर रहे हैं और ये चला जाएगा अंदर, फिर उसके बाद से इसे फिट करेंगे इस बॉडी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस बॉडी में यहाँ पे पूरी अच्छी तरीके से ये बेयरिंग अंदर जा चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको भी सबसे पहले इसमें बेयरिंग को डाल देनी है। अब चलिए इसके हम बॉडी में सेट करते हैं। तो यहाँ पे हम इस बॉडी को ऐसे उल्टा कर देंगे और इसके बाद से कुछ इस प्रकार से इसके भीतर यहाँ पे अंदर से रखेंगे और उसके बाद से इसे हम बैठाएंगे। बैठा करके उसके पूरे अच्छी तरीके से सेंटर देख लेंगे कि कहाँ से ये टूटा हुआ है। जहाँ से ये टूटा है उसी स्थान पे इसे अच्छी तरीके से यहाँ पे हमने सेट कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं
यहाँ पे जहाँ से ये टूटा था वहाँ पे ये पूरी तरीके से उसकी ज्वाइंट है फिक्स हो गया है। अब इसे जहाँ पे ज़्यादा बाहर निकला है वहाँ पे कुछ इस प्रकार से हथौड़े के बेट से, लोहे की छड़ से यहाँ पे कुछ इस प्रकार से इसे बैठा देनी है, ठीक है।
ये थोड़ी थोड़ी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अंदर चला गया, ठीक है। उसके बाद से चलिए, उसके बाद से यहाँ पे हम एक लोहे का प्लेन सतह वाला लेंगे, एक लोहे का, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से कोई भी आप सामान को ले सकते हैं। उसके बाद से ये जो फैन पुलर का, ये जो बैरिंग पुलर का ये जो राउंड वाला कटोरी वाला हिस्सा है, इसको हम उस लोहे पे रखेंगे और इस बॉडी को कुछ इस प्रकार से बैरिंग को वहीं पे उसके सेंटर में रखेंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये जो है ना कटोरी, यहाँ पे फंसना चाहिए नीचे से, ठीक है। एकदम से ये बैरिंग के ऊपर ही जा रहा है, ठीक है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे हमको बैठा करके रखनी है। यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए रख दिया, लेकिन इसे हम नीचे रखते हैं और कुछ इस प्रकार से रखते हैं कि एकदम से कटोरी के सेंटर पे ये बैरिंग जाएगा। और उसके बाद से यहाँ पे हथौड़े से यहाँ पे जहाँ जहाँ टूटा है उसके ज्वाइंट पे हथौड़े से कुछ इस प्रकार से ठोकनी है आपको, ठीक है। ज़ोर ज़ोर से, ना ज़्यादा ज़ोर से ना ज़्यादा आहिस्ता, एकदम मीडियम में इसे ऐसे ठोकनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आसानी से कितनी कितनी आसानी से यहाँ पे बैठ चुका है, एकदम से एकदम से बैठ चुका है। इसके थोड़े से भी गैप नहीं है, पूरी के पूरी ज्वाइंट इसका मिल चुका है एकदम से पहले के जैसा। तो यहाँ से सभी तरफ से यहाँ से किनारे किनारे आपको ठोक देनी है और ये काफ़ी अच्छी तरीके से बैठ जाएगा, एकदम से समतल हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रक्रिया को हम पहले ही कर दिए हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी हम आपको वीडियो में दिखाने के लिए, समझाने के लिए मैंने यहाँ पे ऐसा किया करके दिखाया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बिल्कुल भी ये ज्वाइंट है, आप एक दूसरे से बिल्कुल भी फिक्स हो चुका है, बैठ चुका है, बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं ऊपर नीचे बिल्कुल भी नहीं है, एकदम से समतल हो चुका है। चलिए इसके बाद से क्या करना है, यहाँ पे इसे हम साटेंगे। अगर आप चाहते हैं तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर इसे आप साट दीजिएगा तो ये काफ़ी मजबूत हो जाएगा। तो इसे हम साटेंगे एम सील से, ठीक है। तो आप इसे बिना साटे भी यूज में ले सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाला है। लेकिन अगर आप इसे साट देंगे तो और ही अच्छा हो जाएगा। तो आपको पता ही है मैंने क्या किया, ये जो है बेरिंग वाला बेरिंग पूरा उसके ऊपर ऐसे रखा और किनारे किनारे सभी तरफ से यहाँ पे हमने हथौड़े मारा और यहाँ पे ये बिल्कुल अच्छी तरीके से जहाँ पे था, जहाँ का जहाँ जो सेट था, बिल्कुल भी गैप था वो भर चुका है और एकदम से ये समतल हो चुका है। यहाँ पे आप जूम करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ, बिल्कुल भी यहाँ पे उंगली डालने पर बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि यहाँ पे ज्वाइंट है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से आप भी कर सकते हैं। चलिए अभी सब साटते हैं। साटने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हम किसी भी चीज़ से यहाँ पे हम रगड़ेंगे, रगड़ करके इसे थोड़ा रुखड़ा टाइप का बना देंगे, यानी कि इसे उबड़ खाबड़ बना देंगे। चाहे कि यहाँ पे हम एम सील साटेंगे तो वो अच्छी तरीके से सेट कर पाए, इसीलिए यहाँ पे इसे ये चिकना है पहले से, तो इसे हम थोड़ा घिस देंगे। घिसने से क्या होगा कि इसकी सतह थोड़ा रुखड़ा टाइप का हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे हम किनारे किनारे जॉइंट पे कुछ इस प्रकार से हम रगड़ देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के आपको चारों किनारे किनारे पे यहाँ पे रगड़ देनी है, घिस देनी है। उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है एम सील, ठीक है। ये आपको दस रुपये में मिलेगा, ओनली फॉर दस रुपये में।
और इसमें दो रहेंगे, दो मटेरियल रहेंगे, दोनों को फाड़ करके आपस में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेनी है। देखिए जब इसे आप मिक्स कर दीजिएगा अच्छे तरीके से तो ये खूब अच्छी तरीके से एक कलर का हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे जहाँ जहाँ टूटा है यहाँ पे इसके जॉइंट पे कुछ इस प्रकार से इसे साट देनी है और इसे साटने के बाद से आप इसे धूप में एक दो घंटे के लिए इसे छोड़ देनी है। ये बिल्कुल हार्ड हो जाएगा, काफ़ी अच्छी तरीके से इसमें सेट हो जाएगा और ये कभी नहीं टूटेगा। तो दोस्तों अगर आपका भी फ़ैन का बॉडी toot gya है तो इसी प्रोसेस से आप भी अपने बॉडी को बिल्कुल नए की तरह कर पाएंगे। और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे यूज़फुल कंटेंट मिलते रहते हैं। Thanks for watching.